हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम जानेंगे अगर आपने एक सीसी टीवी सिस्टम लगाया है और आपके पास मोनीटर नहीं है तो आप अपने डीवीर का कॉन्फिगुरेशन कैसे करेंगे आप अपने कैमरे का सेटिंग कैसे करेंगे आज हम उसके बारे में मोनीटर के विडाउट टीवी के आप अपने डीवीर को कैसे कॉन्फिगर करेंगे आप अपने कैमरे का एंगल और व्यू कैसे एडजेस्ट करेंगे उन सारे चीजों के बारे में जानेंगे मैं हूँ शाकीब आप देख रहे है मेरा यूटूब चैनल शाकीब टेक तो चल कैसे अमूच्व करेंगे उसके लिए आपको लगेगी दूसरे चीज एक आपको लाइन के बल का इंक महला है दूसरे चीज़ अपको लगने वाला है एक लैप टॉप का आपको इस्तेमाल बढ़ेगा तो आज हम यूज करेंगे ये देखिए हमारा एक लैप टॉप है ईस इसके मदद से हम DVR को हम पावर दे देते हैं यहाँ देखिए इसके थुरू हमने DVR को पावर दे दिया इसको साइड में रख देते हैं तो देखिए आप देख पा रहे होंगे हमारे DVR में पावर आ चुका है चलिए अब हम लैप्टॉप को अन करते हैं यह देखिए हमारा लैप्टॉप है इसको चालू कर लेते हैं अभी देखिए लैन केबल का कनेक्शन कैसे करना है इसका इस्तेमाल बताते हम आपको देखिए DVR के पीछे एक देखिए एक लैन पोर्ट होता है यहां पर आप देख पा रहे होंगे अगर देखिए यह हमारा लैन पोर्ट होता है तो लैन केबल के एक इंड को आपको लैन पोर्ट में डाल देना है और यह देखिए अपने इंसर्ट कर दिया अटियो दूसरे पोर्ट को यह हमारा दूसरा पोर्ट है इस प्रचと思 अर्मिद्व लैंपव्ह करने दो देखिए धो लैन पोडीके अंदर शाद को हम इसे मिहीं जैसी हमने डाल दिया आप खा रहे होंगे यहाँ पे, देखिए, अगर मैं आपको थोड़ा कडीब से दिखाऊ, तो यह देखिए, यह connection यहाँ पे यह show हो चुका है, देखिए, आप देख पा हरे होंगे, यहाँ पे हमारा connection show हो चुका है, चलिए हम आपको बताते हैं, इसको कैसे login करते हैं, तो चलिए हम computer के उपर आ सबसे पहले हम जानेंगे कि हमारे DVR का IP क्या होता है क्योंकि आपको भी पता है जितने भी डिवाइस होते हैं हमारे DVR या NVR या फिर हमारे IP कैमरे सबकी एक अपनी पार्टिकुलर IP होती है तो सबसे पहले हम जानेंगे कि हमारे DVR का IP क्या है उसके बारे में पता लगाएंगे फिर उसके बाद हम आगे उस IP के help से फिर हम DVR को लॉग इन करेंगे साथ हम इस वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि अगर आपके पास NVR है या फिर कोई DVR है या फिर IP कैमरा है तो उसका IP अगर आपको पता नहीं है तो आप कैसे एक software के मदद से आज हम आपको software के बारे में बताएंगे जिसके help से आप अपने DVR, NVR या फिर आपके IP कैमरे के बारे में पता लगा सकते हैं प्लस के केस में जो software आता है उसका नाम है IP Finder टूल यह देखिए आप हमारे डिस्प्लेय को पर देख पा रहे होंगे यह IP Finder टूल है हम रिफ्रेश कर देते हैं यह देखिए यह रिफ्रेश बटन है आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर हमारा एक डिवाइस यहां पर फाउंड हो चुका है हमारे जो डिवर कनेक्ट है और यहां पर उसकी आईपी भी आ गई है यह देखिए हमारा जो डिवर का आईपी है वो है 192.168.1.100 साथी साथ आप देख पा रहे होंगे यहां पर लेफ्ट साइड में इसका मॉडल नंबर भी दिया हुआ है और हमने जैसा कि आपको बताया कि यहां से आप अपने मैक अंदर जितने भी device क्नेक्ट रहेंगे वे सारे डिवाईस यहां पर आपको शो हो जाएंगे यहां पे अभी हमारे नेट्वर्क में लागिंदने करने के लिए उसके है आप अपने आयपी को वहाँ जाकर login कर सकते हैं जैसे इंटरनेट explorer आप गुग्टल क्रोम चरयपार भी इसको login कर सकते हैं जो आप को विक पर शेक्रागों के याध ऐसे फृत आप मेंट करेंगे कि इसे ल और आप जब भी अपने DVR, NVR या फिर IP camera को login करें तो internet explorer के थुरू login करें आप देख पा रहे होंगे यहां पे एक option दिया हुआ है web login का आप इसके उपर भी click करेंगे तो direct आपको यह internet explorer के उपर लेके जाएगा और वहां पे आपका DVR का page login हो जाएगा तो चलिए हम इसके उपर click करते हैं web login के उपर फिर देखते हैं क्या होता है अभी देख पा रहे होंगे यहां पे हमारा जो यह CP plus DVR का जो page login हो चुका है जैसा कि आपके monitor के अंदर होता है वहां पे आपको login करना होता है username डाल कर और password डाल कर वैसे ही यहां पर भी है यह देखिए हमारा username by default admin आ चुका है यहां पर हमें password डालना है तो चलिए हम password डालते हैं अपने DVR का आपके DVR का जो भी password है आप यहां पर डाल देंगे तो चलिए हम DVR का password डाल देते हैं यहां पर एक और plus point दिया हुआ है कि यहां से आप अपने password को view भी कर सकते हैं यहां से चलिए हम आपको दिखाते हैं कि हमने क्या DVR का password डाला है से आप यहां कर सकते हैं पता लगा सकते हैं कि आपने अपने DVR का password क्या डाला है उसके बाद TCP को ही आपको select करना है, उसके बाद आपको नीचे दो और option दिख रहे है, LAN और WAN, आपको LAN के उपर click करना है, and then after उसके बाद login के उपर click कर देना है, तो चलिए हम login करते है DVR को, देखे हमारे DVR login हो चुका है, और साथ ही साथ हमारे monitor के उपर एक pop-up भी आ गया है, कि no SDD का, य कि हमारे यह complete तरीके से हमारे DVR open हो चुका है, चलिए हम one by one जानेंगे कि laptop के अंदर कौन से functions, कौन से options कहां पे आपको मिलेंगे, तो चलिए हम फटा-फट आपको overview बता देते हैं, यह देखे, पहला option यहाँ पर top पे आप देख पा रहे होंगे, यह सारे आपके options button है, चलि आप से देखे, यहां से one by one बताते हैं, यह one camera का grid है, आपको अगर एक camera देखना है, तो one camera के उपर grid कर सकते हैं, उसके बड़ देखिए, यहां से आप नीचे option दिया हुआ है, यहां से finally यह देखिए, हमारा 16 grid आ चुका है, हम यहां पर maximum 16 camera देख सकते हैं, जैसा आप monitor के अ यहां left side में देखिए, आपके सारे camera cam 1, cam 2 से लेकर cam 16 तक आ चुके हैं, चलिए अगले option के तरफ जाते हैं, दूसरा option यहां पर दिया हुआ playback का, तो आप इसके मदद से आप यहां playback भी यहां से आप check कर सकते हैं, जैसे आप monitor के अंदर करते हैं, as it is वैसे ही, आपको यहां स select कर लेना है, उसके बाद आपको कौन सा camera देखना है, उसके इसाप से यहां पर आपको camera select कर लेना है, and then finally उसके बाद यहां देखिए, play button दिया हुआ, इसके उपर आप क्लिक करेंगे, तो आपका playback चलू हो जाएगा, यह देखिए, आपका यह टाइम बार है, 1 से लेके 24 आ हमारा alarm, तो जितनी भी alarm की setting होती है, आप यहां से alarm की setting कर सकते हैं, जैसे motion detection आपको enable करना है, यह दिसेबल करना है, तो सेटिंग कर सकते हैं चलिए अगले option के उपर जाते हैं अगला option है हमारा setup का setup option के अंदर आप जाके यहां से आप क्या-क्या setting कर सकते हैं वह हम आपको बताते हैं यह देखिया हमारा setup का option खुल चुका है setup के अंदर यहां पर basically left side में आप देख रहे होंगे यहां पर चार-पांच option दियो है पहला remote है दूसरा आप रिमोट network की सेटिंग यहां से कर सकते हैं event की सेटिंग storage के और system की सेटिंग कर सकते हैं उसके बाद जो अगला option दे यहां पर हम अगली वीडियो में आपको पूरे details में बताएंगे यह सारे network के अंदर आप क्या क्या सेटिंग कर सकते हैं event के अंदर क्या hardware वर्जन का क्या है और उसका serial number भी आप यहां से पता लगा सकते हैं और system का वर्जन यह सारी चीज़ आपको जो भी आपके DVR के बारे में information लेना है वो आप info के option के अंदर जाके आप वहां से पता लगा सकते हैं पाइनली उसके बाद यहां से आप लॉग आउट जैसे आप अपने monitor के अंदर लॉग आउट करते हैं तो आपको आपका DVR जब आप कामकर complete कर लेते हैं उसके बाद यहां से आपको logout का option दिया हुआ यहां से आप logout कर सकते हैं चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए